कोलकाता के आरजी कर हॉस्पिटल में रेप और हत्या की शिकार हुई trainee doctor के पिता ये कहते हैं कि उनकी बेटी केवल एक ही काम करती थी और वो था पढ़ाई, पढ़ाई और सिर्फ पढ़ाई। वो बीता वक्त याद करते हुए बताते हैं कि कैसे बेहद गरीबी के बावजूद उन्होंने बेटी की study और admission के लिए मेहनत की और उसका सपना पूरा किया। Lady doctor के पिता ये भी कहते हैं कि हमने उसके डॉक्टर बनने के सपने को पूरा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। पिता कहते हैं कि अब मैं बस एक काम कर सकता हूं और वो ये है कि उसके दोषियों को सजा दिलवा पाऊं। आठ और नौ अगस्त की दरमियानी रात को अपनी नाइट ड्यूटी के बाद सो रही trainee doctor के साथ रेप और हत्या के मामले में देश में, दुनिया में तीखा आक्रोश है। मामले की जांच सीबीआई के हवाले है और इस मामले में जांच पड़ताल के बीच आरजी कर कॉलेज के प्रिंसिपल से भी पूछताछ की जा रही है कि जिन पैसों पर जिन पर पैसों की हेराफेरी का भी आरोप यहां पर लग रहा है। पूरे भारत में डॉक्टरों ने विरोध प्रदर्शन और हड़ताल भी इसको लेकर की। supreme court मामले की स्वतः संज्ञान लेकर सुनवाई भी कर रहा है। द गार्जियन की रिपोर्ट के मुताबिक Lady Doctor के पिता बीते वक्त को याद करते हुए कहते हैं कि बेटी की इकलौती इच्छा थी कि वो मेडिसिन में करियर बनाए। जिस दिन अपनी बेटी को आखिरी बार देखा था उस दिन को याद करते हुए पिता ये कहते हैं कि पश्चिम बंगाल के कल्याणी में कॉलेज ऑफ मेडिसिन और जेएनएम अस्पताल की लिस्ट में उसका नाम आ गया था। पिता टेलर की तौर पर काम करते हैं और बड़ी मुश्किल से उन्होंने रकम जुटाकर अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया। उस दिन को याद करते हुए पिता ये भी बताते हैं कि उसने कहा कि वो डॉक्टर बनना चाहती है और पापा डॉक्टर बनना और दूसरों की मदद करना अच्छी बात है, आपको क्या लगता है? पिता ने आगे कहा, ठीक है तुम करो, हम तुम्हारी मदद करेंगे। फफक फफक कर वो इस बात को कहते कहते रो पड़ते हैं और आगे कहते हैं कि और देखो आज क्या हो गया। अगर तमाम न्यूज अपडेट्स के लिए आपने News18 India के यूट्यूब चैनल को अब, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा।